दोस्तों हम अपनी application Vishnu Economics School के माध्यम से UPSC Economics Optional, UGC Net, PGD Economics इसके अलावा Assistant Professor के courses उपलब्द कराते हैं जो के हिंदी और इंग्लिस दौनों मीडिया में उपलब्द दें आपको application में वीडियो course के अलावा PDF Notes और Test Series मिलेंगे तो आप हमारी application जरूर डाउनलोड कर ले, Vishnu Economics School तो UPSC Economics Optional के Micro Economics के सलेवस में अब हम आप बच्चों को वीडियो नमबर 3 के बारे में डिसकस करेंगे इस वाली वीडियो में हम आपको तीन topic cover कराने वाले हैं जिसमें से है elasticity of demand के बारे में और साथी साथ elasticity of demand को किस तरीके से measure किया जाता है यह सारे के सारे topic हम आप से detail में डिसकस करने वाले हैं YouTube की बात करें तो YouTube पर आपको elasticity of demand वाली वीडियो मिलेगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बात करते हैं elasticity of demand का मतलब है कि demand को जितने भी factor effect करते हैं उनमें अगर change होता है percentage तो उसकी वज़े से demand में क्या change आएगा यानि कि अगर demand को affected करने वाले जितने भी factor से उनमें से किसी एक में percentage change होता है जैसे income में percentage होता है या related goods के price में percentage होता है या प्राइज में percentage होता है उसकी वज़े से quantity demand में क्या percentage जाएगा उसके proportion को ही हम बोलते है elasticity of demand तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं elasticity of demand का मतलब है percentage change in demand upon percentage change of any factor of the demand तो यहाँ पर बच्चों मैं आपको यह भी बता देता हूं कि तीन परकार की elasticity of demand होती है पहला है price elasticity of demand दूसरा income elasticity of demand तीसरा cross elasticity of demand तो तीनों के बारे में ही मैं आपको detail में इस वीडियो में समझाने वाला हूं तो शुरुआत करते हैं बच्चों price elasticity of demand से जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी गुड्स का price उसकी demand को influence करता है law of demand हमें केवल यह बता के छोड़ देता है कि कीमत के गटने से demand बढ़ेगी यानिकि price अगर fall करता है तो demand जो है वो राइस करेगी लेकिन एक्टेंट नहीं बताता देखिए अलग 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 तरीके से राइस करती है तो एक्टेंट का मतलब है आपको यह बताना कि कितना गुणा बढ़ेगी यानिकि उसका जो वैल्यू वैल्यूशन एक्टेंट है उसके बारे में यह जानकारी नहीं देती है बच्चों तो मैं आपको यह बता देता हूं कि जो अब यह बताती है यानि कितना एक्टेंट हुआ डिमांड में कितना चेंज हुआ जैसे माली जीए मैं आपको एक गुट्स ले रहा हूं एक गुट्स है गुट्स बी गुट्स और सी गुट्स अब तीनों इकुट्स के जो प्राइज है माली जो प्राइज में 10 परशन का चरहा होता है कि लेकिन हर गीस में जो कॉंटिट्इ थो करें कि एसा जरूरी यह बसकता है यह लंघ्यालि यह दो तो इसका फर्मुला है पर करोगे तो एकसे यहाँ पर माइनिस का साइन नियुक्त करती तो इसका नियुक्त को नहीं होती है बस यह minus का sign negative relation को दिखाने के काम आता है, इसके बीच में negative relation है, negative relation between quantity demand and price, तो price और quantity demand के बीच में negative relation मनाने का कामी, आप कह सकते हो, price elasticity और demand करता है, आगे हम बच्चों बात करते हैं, तो इसके प्रकारों की तो पांच तरीके के प्रकार है, पांच टाइप से, आप चाहोगे त मैं आपको अलक्स से भी बनाके एक page में समझा देता हूँ, देखे, सबसे पहला है, perfectly, perfectly inelastic demand, तो perfectly inelastic demand का क्या मतलब है, perfectly का मतलब पूरी तरीके से inelastic मतलब ना बदलने वाली demand, यानि कि हम एक ऐसा case लेके चल रहे हैं, जैसे मालीजे कोई life saving drugs है, इसका price 100 rupees पर कोई consumer जो है, वो 100 unit buy करता है goods की, उसी goods का price अगर 200 हो जाए, या 50 हो जाए, तो उसकी demand पर किसी भी तरीके का असर नहीं पड़ेगा, ये एक hypothetical condition है, लेकिन condition तो है, extend तो है, possible तो है, उस case की demand है, उसको हम कहते है, perfectly inelastic demand, यानि कि इस case में क्या होता है बच्चों, जो हमारा price है, वो देखे change हुआ, माल लीजिए हमारा, सबसे पहले हमें हमें रख लेते quantity, अब इस case में जो price है, अगर वो change करता भी है, तो demand जो एक चेंज नहीं होगी, यानि कि price change होने से demand change नहीं हो रही है, इसलिए, इस लाइग में demand कर विक बिल्कुल सीरी देखा में होगा, इस तरीकी से, और इस case में जो ED है, वो equal to zero कह लाएगे, यानि कि क्या मतलब है, इसका मतलब है, कि percentage change in demand, in demand, upon percentage change in price की बात करे, तो आप बिच्चों साफ साफ देख पा रहा है हो, बिल्कुल साफ साफ, कि demand 0% change होई है, और जो price है, माली जे वो 100% change होगा है, आंसर जो आएगा, वो 0 ही आएगा, इसलिए इसको 0 से रिनोट करते हैं, बच्चों मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको मेरी बास समझ में आ र elastic demand का, बच्चों perfectly elastic demand तब कहलाती है, जब price में change होने से, जो quantity demand है, प्राइस में बिना किसी change के भी quantity demand change हो जाती है, यानि कि अगर हम माल लेते हैं कि price जो है, वो माल लेजिए 100 रुपीज पर quantity 100 है, अगर हम price को 100 ही मालने हैं, लेकिन quantity बढ़कर 200 हो जाए या price 100 पर ही quantity 50 हो जाए, यानि कि price में भौत ही slight change होने से, या change ना भी होने से, अगर quantity demand change हो रही है, तो इस case में जो graph बनेगा वच्चों इस तरीके से बनेगा, इस तरीकी का demand, यानि कि यह क्या बता रहा है, यह बता है, लेकिन जो quantity demand है, आप देख पा रहे होंगे भीटा, वो बढ़ गई, और घट गई, ओके बच्चों, तो यह simple सी बात है, बहुत ही simple तरीके से, हमने यहापर यही दोनों बातों को समझा रहा है, अच्छा यह तो change point change है, कोई बात दी, लेकिन basically perfectly realistic demand हमने आपको बता दिय कि price change होने पर भी, जो demand है, वो change नहीं होगी, तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं, बच्चों, तीसरा point हम ले लेते हैं, तीसरा point हम माल लेते हैं, more than, more than, unitary, elastic demand, यानि कि यहाँ पर ED जो है, वो more than one है, इस case में क्या होगा, बच्चों, price माल लीजे, आपकी 100 है, और quantity आपकी 100 है, price अगर 80 हो जाता है, और quantity 150 हो जाती है, यानि कि अगर हम percentage change की बात करें, अपना formula यूज करें, percentage change in demand upon percentage in price, तो demand में जो percentage change हो रहा है, वो 50% हो रहा है, और price में change हो रहा है, 20% हो रहा है, यानि कि अगर हम इसको divide करेंगे, तो जो answer आएगा, वो 2.5 आएगा, यानि कि इस case में ED more than one कहलायाएगी, कि दिमांट कि अगरम इसका ज्यादा जादा इसका मतलब वी मुअ कि प्राइज थोड़ा सा ku चैंज आता है، लिक और यह में टॉड़ा सब चेंज नाने इसी है जो डिमांड है उसमें ज्यादा चीज़ देखने को मिलेगा तो इस तरीकी की जो डिमांड होती है वो कहलाती है more than elastic demand दूसरा पॉइंट भी हम कवर कर लेते हैं जिसको हम बोलते हैं less than elastic less than unity elastic demand तो less than unit realistic तब कराएं कि जब प्राइज मन लीजे 100 है और क्वांटिटी अंडड है प्राइज वन प्राइज हो जाती है मन लीजे 50 और क्वांटिटी रह जाती है केवल 120 यानि कि प्राइज में जो चेंज हुआ है वो 50 परशन का हुआ है लेकिन डिमांड में जो चेंज हुआ है वो 20 परशन का हुआ है इसका मतलब हम फार्मूला पुट करेंगे और 20 को डिवाइड कर देंगे 50 से तो जो आंसर आएगा इट विल बी 0.4 ऑके बच्चो इसका मतलब यह हुआ कि इस केस में जो डिमांड है एडी जो है वो लेस्टन वान है यानि कि अगर प्राइज में जितना भी परसंडे चें बहुत है है जैए जैदा भाटर में प्राइज को करना पड़ेगा इसका मतलब इसका सुलोप और सुलोप है और जैसे हैं आप डैगराम के शेपशे देख सकते हो कि मोर्दन मन कब हो गी यह ज्यादा फ्लेटर होगा यлекह सब्सक्राइब एक और पॉन्त रहे गया उसको प्रक्राइब ला स्कांड हरन लेटे वह कहलाता है सेम डिमांड में चीन जोगा आप देख पारें दोनों में कितना परशेंट है तो इसका मतलब यह हुआ प्यारे बच्छो कि 20 को अगर हम डिवाइट कर देंगे 20 से तो आंसर वन आएगा इसका मतलब आप इसको सिंपल तरीके से बना सकते हों अगर आप ग्राफ ऐसे बना रहे हो तो यह आपका इडी जो है वो मोर देन वन होगा अगर आप इस तरीके से बना रहे हो तो यह लेज देन मन होगा और अगर बीज कुल बीच में लेकर आ रहे हो तो यह इडी वल्टू वन होगा इस तरीके से खड़ा है एडी जीरो होगा और ऐसे लिटा हुआ है तो इसका मतलब यह हुआ बच्छों बिलकुत सिंपल तरीके से हम आपको सम्झाने की कोसिस कर र होगी और यह वाले केस ज्यादा प्रक्टिकले यानिक ऐसा लग्जीरी कुर्स के शिए होता है यह नैसे इस व्यच्छ के केस में होता है तो यह सारी बात थी बच्छों हमने और डी सम्झाने हुई है आप चाहो तो यह नोट को आप ढॉलोड कर सकते है जैसा कि मैंने आप आपको अलड़ी बता दिया है हमारी application के अंदर यह मिल जाएंगे सारी बाते बच्छों वही लिखी हुई है जो हमने आपको समझाई है अब हम आगे बात करते हैं income elasticity of demand की देखे जैसे किसी goods की price को change होने से उसकी demand में change होता है उसी तरीके से income में change होने से भी demand में change देखने को मिलता है positive change होता है negative change होता है या change नहीं होता है वो nature of commodity पे depend है लेकिन हम यह देखते हैं कि income में भी change होने से demand में change होता है लेकिन जब हम इसी को percentage में पता करते हैं यानि कि अगर मैं यह कहता हूँ मैं कहता हूँ मैंने हो जहते हो थो है थो मैं जो कोंटिटी खरिद था था常 किर्टीटी खरिद था अब हमें पता रहे हैं कि गूर्ट्स केस तरीक है है यह ऐसा भी हो सकता है कि यहां पर दिखे है हमारा 100% आया यह हमारा 50% है बच्छों पर से लिकालना आपको आता होगा मैं अम्मीद करता हूं नहीं आता है तो किसी वीडियो से सीख लिए परशन इस तो मैं लिकालना में नहीं सिकाऊंगा इसका मतलब यह हुआ प्यारे में बताएं डिश्वे लेकिन अगर हम बात करें कि इनकम रहा और हमें इंक्या बताती है तो इंकम इंकम ए इस बिद्वान में होता है इसको इस तरीके से लिखथे क्यों डेल्टा की उपॉन डेल्टा वाई इंटू वाई अपॉन में क्यूं एक्वल टू एडी और इसको यहां पर वाई बोल देते हैं यह कई वाई बोल देते हैं तो बच्छों इसके प्रकारों की बात करें तो पॉजिटिव इंकम इलस्टिशिटी ऑफ दिमांड है पॉजिट तो सिंपल सी बात है कि अगर इंकम बढ़ती है तो दोनों गुट्स वो जो इंकम इलस्टिशिटी वह पॉजिटिव होगी और ऐसा नॉर्मल गूट्स के कैस में होता है जो कि नॉर्मल गूट्स के इसमें यह पॉसिवल है कि इंकम बढ़ने से कंजूमर जाला डिमांड कर जाए तो यह कहला एगी डेटर देन वन इंकम इलस्टिशिटी यानिकि वन परशन्टेटेच अनिश्यन इंकम इस मोर थैन परशन्टेचेंग लिए निकम इंकम में जतना परुज किन दा रुदाइब इंकम में इसे ज्यादा पर्सेंटेट चेंग हो तो उसको बोलेंगे हम positive income elasticity आप चाहो तो मैं आपको बना के भी दिखा सकना हूं बच्छो दिखें जैसे कि हमने आप कोई बताया माली जे सरी income हम ले लेते 100 और quantity demand आसानी के लिए 100 ले ले लेते हैं अमाली जे इनका में 120 हो गई तो डिमांड में तीन कंडिशन पॉसिबल है पहला डिमांड देर सो जाए यानिकि 20 परसेंट इसमें चेंज होने से यहां पर इवाई क्वल टूवन होता और डिमांड 110 हो जाती तो यह कहला था दस परशन चेंज यानिकि इसकेस में इवाई लेस दन वन होता तो सिंपल कहने का मतलब यह हुआ बटा कि बच्छों की अगर 20 परसेंट चेंज होता है इंकम में और डिमांड में में ज्यादा चेंज होता है तो मोड़न इलस्टिक है डिमांड में कम चेंज होता है तो लेस दन इलस्टिक और डिमांड में उतना ही चेंज होता है तो यह इंकम में चेंज होता है तो यह आपके सकते तरीक से इक्वाल इंकम इलस्टिक कहलाएगी तो पॉइंट में बाप परस्टेंट चेंज करने की वजह से तो दूसरा के समक्राइब एक लेस दने कम इलस्टिशिटी ऐसा नेसेश्टी गुट से केसे में होता है और ऐसा तब होता है जब परसेंट में डिमांड हो रहे हैं 15 परशेंट और इंकम चेंज हो रहे हैं इस तरीके की जिए कंडिशन हो इंकम में राइज हो रहा है तो दिमांड भी 15 परशेंट चींज होगी इस तरीके की जो चीज होती है इसको कहते इंकम इलस्टिशिटी जो है हमारी वह एक तरीके से आप कह सकते हो एक टो तब कहलाती है जब जो है वह इंफीरियर हो च्छोंकिक इनफीरियर गुट से केसम और टीटिटि के रिलेशन को दिखाते हैं तो आप याद रखिएगा पॉजिटेंग अलस्टिशिटी तब होधी है जब बंड़ने से देमांड बढ़ती है नॉर्मल गुट से केस में होता है है और अनगयव लेचित प्राइस के बंड़ने से रिमांड घथती है और ऐसा ह बढ़ेएं तरीके चेंज़ नहीं आता इसको कहते हैं जीरो इनकम इलेस्टिची का क्यलाइगी जब इनकम बढ़ने से डिमांड बढ़ेगी जिरो इनकम इलेस्टि HEY कि नहीं होगा और नेगेटिव इंकमिंशडरी से जुआइव"? इनकम में बढ़ेगी आगे हम बात करते बच्फो क्रॉस ऐलस्टिची आप इमान्ड की क्रॉस ईलस्टिचिटी में हम यह जार चटे यह करते हैं कि रिलेटब उसके चेंज होने से किस तरीके से जो डिमांड हो चेंज होती है तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसको पता करने के लिए इसको क्रास्टिशिटी कहते हैं तो यहां पर देखी फार्मूला भी लिखा हुआ है आपको समझा देता हूं जैसे मानी जीए कि हम यहाँ पर बात कर रहें एक्स की और यहाँ पर यहाँ बात कर रहें कि कैए महुती सिंपल तरीके समझ नहीं कोसिस कर रहे और हम यह मान के चल रहे हैं कि पेट्रॉल और कार इन दो गुट्स हैं हम सिंपल मानने के लिए हम यह माल लेते हैं कि एक्स गूट्स है या इसको Y goods मां लेते हैं और ये जो है वो X goods है PX और QX माली जे पेट्रॉल का price 100 रुपे था और उसकी जो डिमांड है वो माली ये 500 लीटर की है जब कि कार जो है माली जे simple माने के लिए माले 100 रुपे है और उसकी जो डिमांड है वो 100 unit है ठीक है जी हम यह मान के चल रहे हैं अब petrol और car जो है वो दियार दी substitute goods आपको पता होना चाहिए petrol और car sorry complimentary goods इसका मलब petrol और car complimentary goods है क्योंकि एक का प्राइज बनने से दूसरी की demand पर इसका बुरा असर पड़ता है तो माली जे petrol 200 रुपे लिटर हो जाता है जबकि car की कीमत 100 रुपे के समानी बनी रहें तो आप देखोगे कि लोग जो है वो कम car की demand करेंगे क्योंकि definitely car की जो demand है इस पर बुरा सर पड़ाएगा और petrol की demand भी घड़ जाएगी लेकिन अब ग्रोस इलेकिशीटी पता करते हैं तो क्वांटिटी लेंगे हम एक्स गूट्स की और प्राइज लेंगे वाइगोश का प्राइज इलेकिन यहां पर क्या करेंगे प्राइज लेंगे किसका petrol का quantity लेंगे कार की तो देखिए किस तरीके से फर्मूला बनेगा हम इसको एक्वाल टुट अट्यों पारइटापी इंट पी बाइए में क्यूटकिन कॉंटिटी लेंगे एक्स की अब प्राइज के वाई तो तो देखिए हम समझे कोसिस करते हैं तो चेंज कॉंटिटी निके क्तिटना चेंज हुआ है क्वांटिटी में चेंज माल लीजए 20 प्राइब कर रहा है इसका मतलब यह हुआ कीश कितना है नहीं जो है वह था हमारा 100 और इनिशाल say से solve करेंगे तो इसका जो answer आएगा हुआएगा माइनस का 2 sorry माइनस का 0.2 इसका मतलब यह हुआ कि इस case में जो answer आएगा हुआएगा EC less than 0 तो EC less than 0 के case में जो goods होती है वो complementary होती है आप इस बात को दिमाग में fit कर लीजिए एक और आपको numerical example इसी तरीके से समझा देता हूँ बाकिया थियोरी तो मैं आपको पढ़ाई दूँगा कि माल लीजिए दो चीज़े है माल लीजिए cng है और petrol है हम स्रिवदा के लिए माल लेते कि cng जो है वो 50 रुपे में आती है और एक व्यक्ति जो है वो 1000 लिटर cng डलवाता है जबकि petrol 100 रुपे में आता है और वो 100 लिटर पेट्र ललवाता है ठीके देख चलिए माल लीजिए स्विवदा के लिए वो भी 1000 लिटर रलवाता है अब माल लीजिए कि cng 100 रुपे की हो जाती है जबकि petrol 100 रुपे का रहत तो डेफिनेटली इसकी डिमांड गड़तेगी और इसकी डिमांड जो बढ़ जाएगी सिंपल सी बात है क्योंकि लोग क्या करेंगे इसका मतलब डेल्टा क्यों डेल्टा पी इंटू पी बाय में क्यों quantity x की लेंगे और price y करेंगे हम जा गरते इसको x माल लेते हैं इसको y माल लेते हैं इसका simple मतलब यह हुआ कि हम quantity में इसको consider करेंगे और price में इसको consider करेंगे तो Qx यहने कि delta Q में कितना परिवर्थन हुआ है change कितना हुआ है 500 का change हुआ है यांप देख पार होंगे 500 का चांज हुआ है पराइस में कि तना चेंज हुआ है 50 का चेंज हुआ है अब आप देखिए को भी मायनस का साइन नहीं आएगा कि कि दौनों में व्रधी हुई है इसी तरीके से इनिशल प्राइस की बात करें तो इनिशल प्राइस जो था पी वाई वो 50 है और इनिशल पॉंटिटी की बात करें तो 1000 है यानिके एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, ठीके बच्चो यह सारा का सारा कट गया इसका मतलब आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 25 यानिके अगर डिमांड हमारी सब्सक्राइब रहेगा और कॉंप्लिमेंट्री यह तो आंसर हमेसा नेगेटिव रहेगा तो इसी बात तो मैं आपको यहां पर सम्झाने कोसिस कर रहा था कि गुड्स तीन तरीके की वो दो तरीके के रिलेटेड और अन्रेटेड जैसे माली जिए पैट्रोल की कीमत बढ़ने से एकनोमिक की डिमांड पर क्या असर पड़ेगा कोई असर नी पड़ेगा तो अन्रेलेटेड रूट्स की तो तो यह जीरू यह अन्रेलेटेड रूट्स की होती है जैसा कि हमने देख इस वाले पॉइंट में सम्झाया भी है इस वाले पॉइंट बेर जी वाले पॉइंट में इस वाले पॉइंट में लिखा भी है के यह वैक्क 152 रिच अहीं की प्राइप पूर्ट अलाग लगे इसके अलाब आपको मैं बता देता हूं कि पॉजेटिव इंकम लश्टीशीटी कप कहला है कि जब गूट सब्सक्राइब लोगी हमने अल्रेडी पढ़ लिया है इसका बतलब क्या हुआ कि वांत बढ़ने से दिमांण बढ़ेगी कि प्राइस ऑफ एक्स मंगने से प्राइज पाइबर बढ़ने से लिसाए फ़ांदी एक्सक वह बड़े की डिमांड पूर्फल है कि इसके क्वाक्राइब लेगरफ यानिमेंटिर गुप कानेनिडव चस्वें नेगेटव दिद्व यह गलत लिखा हुआ है नेगटिवाइगा इन शच केसे वन देप्राइस इन इंक्रीज इन दी प्राइस ओफ एक्स लीड़ी टू डिक्रीज इन दिमांड आफ इस तरीके से डियागरम मनें अप एक बात और याद रखेगा अगार गूर्स पर्फेक्टी शुच्टूटे तो जो इसकी वैल्यू होगी वाईगी प्लस में इंफिनिटी आप याद रखेगा चोप्लस इंफिनिटी होगी और ऐसा कहते हैं कि अगर पर्फेक्ट ली कंप्र कॉंप्लिमेंट रिये हैं तो माइनस इंफिनिटिया है लेकिन बच्छों ये वाला था प्रूफ नहीं होत लेकिन फिर भी अगर मान के चल रहे हैं तो यही माइनस का साइन आएगा लेकिन आप फिर भी इसको कंफर्म कर लीजिए गा लेकिन ये तो शूर है कि जब गूट्स परफेक्टली जब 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 जो होगी वह परफेक्टली सब्ष्यूट होती है तो उसका जो अंसर इस वीडियो में आपको इतना ही करा रहा हूं और मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी तरीके से समझ में आया भी होगा इस वीडियो में नहीं थेंक्यू